नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Yojana online 4u पर। दोस्तों, एक बार फिर आपके सामने एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर हाजिर हो चुके हैं। अगर आपने भी e-shram card बनवाया हुआ है तो दोस्तों आप भी तीन हज़ार रुपये हर महीने प्राप्त कर सकते हैं। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा कई बड़ी योजनाएँ चलाई गई हैं, जिसके अंतर्गत सभी व्यक्तियों को लाभ भी दिया जाता है। वहीं दोस्तों, जिन श्रमिकों ने, जिन मजदूरों ने e-shram card बनवाया हुआ है, अब सरकार उनको हर महीने तीन हज़ार रुपये प्रदान कर रही है। दोस्तों, यह लाभ आप कैसे ले सकते हैं उसके बारे में आपको संपूर्ण जानकारी दी जाएगी। साथ ही साथ दोस्तों, आप इसके लिए अप्लाई कैसे कर सकते हैं वह भी बताया जाएगा। अप्लाई करने के लिए क्या दस्तावेज चाहिए होंगे, क्या पात्रता निर्धारित की गई है, क्या नियम बनाए गए हैं, वह सभी जानकारी आपको लाइव बताई जाएगी। तो आप अंत तक बने रहेगा अगर आप हर महीने तीन हज़ार रुपये पेंशन प्राप्त करना चाहते हैं। दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा कि यह पेंशन प्राप्त करने के लिए 18 वर्ष की आयु से ही आप अप्लाई कर सकते हैं, आवेदन कर सकते हैं। कितनी आयु तक आप अप्लाई कर सकते हैं उसके बारे में भी हम आपको वीडियो के माध्यम से लाइव जानकारी देने जा रहे हैं। अगर आप यह संपूर्ण जानकारी हासिल करना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा। आपसे हम छोटा सा निवेदन करते हैं कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर करिएगा। यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करिएगा। चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं, चलते हैं सीधे ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो दोस्तों, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, हम आ चुके हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर, श्रम विभाग मंत्रालय की ऑफिशियल वेबसाइट पर। e-shram card आप यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है। और साथ ही साथ दोस्तों, यहाँ पर अगर आप हिंदी में, इंग्लिश में या फिर किसी भी भाषा में आप जानकारी को प्राप्त करना चाहते हैं तो वह भी आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अगर आप हिंदी में जानकारी लेना चाहते हैं तो आप हिंदी में कर सकते हैं, अंग्रेजी में जानकारी लेना चाहते हैं तो दोस्तों आप इंग्लिश में यहाँ पर आसानी से कर सकते हैं। ठीक है, अब आप दोस्तों नीचे स्क्रॉल करेंगे तो नीचे स्क्रॉल करने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे कि दोस्तों आपके सामने जो ऑफिशियल वेबसाइट है वह तो आपको नज़र आएगी ही, बल्कि यहाँ से आप नया रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं e-shram card के लिए, या फिर अगर आपके e-shram card में कोई मिस्टेक हो चुकी है, कोई गलती हो चुकी है और आप उसको सुधारना चाहते हैं तो दोस्तों अपडेट के ऑप्शन पर क्लिक करके आप सुधार सकते हैं। ध्यान रहे, अप्लाई करने के लिए और साथ ही दोस्तों सुधार करने के लिए आपके पास आधार कार्ड होना अनिवार्य है। आधार कार्ड के बिना आप इसमें कोई भी चेंजिंग नहीं कर पाएंगे, कोई भी बदलाव नहीं कर पाएंगे। साथ ही साथ दोस्तों आप नीचे देखेंगे, नीचे आप यहाँ पर देख सकते हैं for pension of तीन हज़ार रुपये मंथ। ठीक है दोस्तों, यहाँ से आप तीन हज़ार रुपये प्रति माह पेंशन को प्राप्त कर सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम इसको हिंदी में कर लेते हैं क्योंकि फ़िलहाल यह इंग्लिश में है, तो हम यहाँ पर दोस्तों हिंदी के ऊपर क्लिक करते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि अब यहाँ पर जो टोटल जानकारी है वह आप हिंदी में ही प्राप्त कर पाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं सभी चीज़ें जो है वह हिंदी में यहाँ पर आ चुकी है। ठीक है, आप ऊपर स्क्रॉल करेंगे तो ऊपर स्क्रॉल करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे, आपको यहाँ पर कट कर देना है। कट करने के बाद अब आप यहाँ पर देख सकते हैं, अब यहाँ पर आप हिंदी में ही जानकारी को प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ पर बताया गया है कि पंजीकरण पूर्ण रूप से निःशुल्क है, आपसे कोई भी रुपया नहीं लिया जाएगा। और e-shram card के लिए अगर आप रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो पहले आपको यहाँ पर पंजीकरण करना होगा। ठीक है, अब यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर बताया गया है कि तीन हज़ार रुपये माह की पेंशन के लिए आप यहाँ से रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो सिंपल दोस्तों आपको यहाँ पर क्लिक करना है जहाँ पर रजिस्ट्रेशन लिखा हुआ है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे दोस्तों तो आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन हो जाता है, जहाँ से आप संपूर्ण जानकारी को हासिल कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर बताया गया है, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, तीन हज़ार रुपये प्रति माह पेंशन दी जाएगी। और दोस्तों इसके बारे में अगर आप जानकारी की बात करें तो यहाँ पर बताया गया है कि चालीस अट्ठारह से और चालीस वर्ष के बीच आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, और मंथली इनकम अप टू पंद्रह हज़ार रुपये आपकी होनी चाहिए। ठीक है दोस्तों, अब आप यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर लिखा हुआ है डिटेल्स, तो आपको यहाँ पर डिटेल्स के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो संपूर्ण जो जानकारी है वह आपके सामने निकल कर आ जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों आप यहाँ से संपूर्ण जानकारी को हासिल कर सकते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर आपको बता देते हैं कि किस प्रकार से यहाँ पर आप लाभ ले सकते हैं। सबसे पहले हम बेनिफिट के बारे में यहाँ पर जान लेते हैं कि किस प्रकार से आप यहाँ पर जो बेनिफिट है वह प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसमें आप अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको क्या-क्या दस्तावेज चाहिए होंगे वह आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप बताया गया है, step first, step second, step step three. यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप आप दोस्तों इसको पूरा गाइड करके रीड करके आप पढ़ सकते हैं। ठीक है दोस्तों, आपको पहले ये रीड कर लेना है और आसानी से आप अपने मोबाइल से भी इसकी जानकारी को प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन आपको इसमें हर महीने दोस्तों पैसे इन्वेस्टमेंट करने होंगे। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर बताया गया है कि तीन हज़ार रुपये पेंशन प्रति माह आपको दी जाएगी। और कंट्रीब्यूटरी कंट्रीब्यूशन यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, यानी कि यहाँ पर आप जो पेंशन है, पेंशन के लिए दोस्तों आपको कुछ रुपये यहाँ पर देने होते हैं।
अगर आप यहाँ पर दोस्तों इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे कि कितने रुपए आपको जमा करने हैं तो वह भी हम आपको बता देते हैं। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर आप देख लीजिए, अगर आप 18 वर्ष की आयु में अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको दोस्तों पचपन रुपये हर महीने देने होंगे। ठीक है, पचपन रुपये ही सरकार की तरफ से दिए जाएंगे। यानी कि आप यहाँ पर ऊपर देखेंगे मेंबर मंथली यहाँ पर आपको पचपन रुपये देने होंगे और सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से पचपन रुपये दिए जाएंगे। यानी कि पचपन रुपये आप जमा करेंगे और पचपन रुपये ही केंद्र सरकार की तरफ से जमा किए जाएंगे। टोटल मिलाकर आपके अकाउंट में जो हर महीने पैसा जाएगा वह एक सौ दस रुपये जाएगा। वहीं दोस्तों उन्नीस साल की उम्र में अगर आप अप्लाई करते हैं तो अट्ठावन रुपये आपको देने हैं, अट्ठावन रुपये सरकार देगी, एक सौ सोलह रुपये आपके अकाउंट में जाएंगे। इसी प्रकार से दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, चालीस साल तक की उम्र तक आप कभी भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। जिस भी उम्र में आप अप्लाई करेंगे उसी प्रकार से आपको मंथली पैसे जमा करने होंगे। ठीक है दोस्तों, अगर आप यहाँ पर तीस साल की उम्र में अप्लाई करते हैं तो एक सौ पाँच रुपये आपको हर महीने देने होंगे। एक सौ पाँच रुपये ही सरकार की तरफ से आपको दिए जाएंगे। यानी कि जो आपके अकाउंट में पैसा जमा होगा वह दो सौ दस रुपये होगा। वहीं अगर आप चालीस वर्ष की आयु में अप्लाई करते हैं तो आपको दो सौ रुपये हर महीने जमा करने होंगे। ठीक है, दो सौ रुपये आपको सरकार देगी, यानी कि यहाँ पर आपके अकाउंट में जो पैसा जाने वाला है वह चार सौ रुपये आपके अकाउंट में जमा किया जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार से आपको एज वाइज पैसा जमा करना होगा और जितना पैसा आप जमा करेंगे उतना ही पैसा सरकार भी जमा करेगी। और दोस्तों अगर आप डिस्क्रिप्शन में देखेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, सबसे पहले यहाँ पर बताया गया है कि दोस्तों आप यहाँ पर अठारह से चालीस वर्ष तक आप अप्लाई कर सकते हैं। आपकी जो मंथली इनकम सर्टिफिकेट है वह आपका पंद्रह हज़ार रुपये का होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, अब उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर ई पी एफ ओ या एन पी एस या फिर ई एस आई के मेंबर नहीं होने चाहिए। ठीक है, ठीक है दोस्तों, एनी इनकम टैक्स पेयर आप नहीं होने चाहिए, कोई भी आप टैक्स पे ना करते हो, इस बात का आपको ध्यान में रखना होगा। साथ ही साथ यहाँ पर बताया गया है कि आपका आधार कार्ड चाहिए होगा, सेविंग बैंक अकाउंट चाहिए हो चाहिए होगा और अगर आपके पास जनधन अकाउंट नंबर है तो दोस्तों उसका आपको I F S C code भी चाहिए होगा। ठीक है, अगर आपके पास जनधन अकाउंट है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं और बहुत ही जल्दी आपकी जो पेंशन है दोस्तों आपको मिलना शुरू हो जाएगी। यह पेंशन आपको कब मिलना शुरू होगी दोस्तों? यह पेंशन आपको तब मिलना शुरू होगी जब आपकी एज साठ वर्ष की हो जाती है। साठ वर्ष के बाद आपको पेंशन मिलना शुरू सरकार की तरफ से कर दी जाएगी। तो ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी दोस्तों, आप भी यहाँ पर आकर अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों इसके लिए आपको कुछ ज़्यादा दस्तावेजों की आवश्यकता नहीं होगी, बस आपका आधार कार्ड आपके पास होना चाहिए, जिससे दोस्तों आप आसानी से अप्लाई कर सकते हैं। या फिर आप दोस्तों हेल्पलाइन नंबर पर कॉल करना, करना चाहते हैं तो वह भी आप यहाँ से कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो I hope आप इसके बारे में समझ चुके होंगे। अगर आपका कोई सवाल है तो सवाल कर सकते हैं, आप सभी के सवालों का जवाब यहाँ पर दिया जाएगा। अगर आप इस पेंशन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको थोड़ा वापस आना है। वापस आने के बाद उस जहाँ से आपने यहाँ पर डिटेल्स देखी थी तो आपको यहाँ पर नज़र आएगा click here to apply now. तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करके दोस्तों आप आवेदन कर सकते हैं। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने नेक्स्ट पेज होगा दोस्तों, और यहाँ से आप अपने मोबाइल नंबर के ज़रिए, ओटीपी के ज़रिए आप यहाँ से जो अप्लाई है वह कर सकते हैं। अगर आपके पास सीएससी आईडी है, सीएससी केंद्र है, तो आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप कहेंगे, बोलेंगे दोस्तों कि अप्लाई कैसे करते हैं, तो हम आपको बता देंगे कि आप अपने मोबाइल से घर बैठे कैसे अप्लाई कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको कमेंट बॉक्स में जाना है और कमेंट करना है श्रम कार्ड लिख कर के, पेंशन लिख कर के, तभी दोस्तों हम आप तक जानकारी को प्राप्त पहुंचा पाएंगे। और अधिक से अधिक आप कमेंट जरूर करिएगा। ठीक है दोस्तों, तो ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। जानकारी कैसी लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताइएगा। आपसे हम निवेदन करते हैं कि अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर करिएगा ज़्यादा से ज़्यादा, और आप बने रहिएगा हमारे चैनल पर।